Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं बैडमिंटन टेस्ट यानी Badminton Skill Test के अंतर्गत French Stelter badminton test, Lockart mc Pherson badminton test and Miller wall volley test के बारे में बता रही हूँ, जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे एमसीक्यूज क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के सीरीज बाय सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं Badminton Skill Test के बारे में। तो दोस्तों, Badminton Skill Test के अंतर्गत French Stelter badminton test, Lockart mc Pherson badminton test and Miller wall volley test आता है। दोस्तों, इसको याद करने के लिए आप उसके प्रथम अक्षर से याद कर सकते हैं। फिल्म उनचास उनचास इक्यावन, यानी तीन इसमें skilltest आते हैं बैडमिंटन के अंतर्गत। तीनों के याद करने के लिए उनचास उनचास इक्यावन, फिल्म उनचास उनचास इक्यावन यानी एफ एल एम उनचास उनचास इक्यावन। एफ से फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट उन्नीस सौ उनचास में बना एंड एल से Lockart mc Pherson badminton test ये भी उन्नीस सौ उनचास में बना एंड एम से Miller Wall Volley Test यह भी उन्नीस सौ, यह उन्नीस सौ इक्यावन में बना। तो यहाँ पे दोस्तों अक्सर नाम ही पूछता है कि Lockart mc Pherson test किससे संबंधित है या Miller Wall Volley Test किससे रिलेटेड है, फ्रेंच स्टेल्टर टेस्ट किससे रिलेटेड है। तो आपको ये याद रखना है, उसे याद, याद करने के लिए मैंने ये ट्रिक बताई। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इन तीनों के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट। दोस्तों इसको उन्नीस सौ उनचास में ईस्थर फ्रेंच तथा इवेल्जन स्टेल्टर द्वारा कॉलेज की महिलाओं के लिए जनरल बैडमिंटन एबिलिटी के लिए बनाया गया, एबिलिटी को मापने के लिए बनाया गया। इसके अंतर्गत दो टेस्ट शामिल, दो टेस्ट आइटम शामिल हैं, the serve test and clear test.
इसकी रिलायबिलिटी पॉइंट सेवन सेवन से पॉइंट एट एट होती है। दोस्तों इसमें बस इतना ही पूछ सकता है, इसलिए इससे ज़्यादा मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगी, टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है, आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है। तो दोस्तों यहाँ पे पूछ सकता है कि French Stelter badminton, French Stelter test किससे रिलेटेड है। बैडमिंटन लगा देगा तो आप जान ही जाएंगे फ्रेंच स्टेल्टर टेस्ट किस टेस्ट से रिलेटेड है, किस स्किल से, तो बैडमिंटन से। और यहाँ पे यह पूछ सकता है कि फ्रेंच स्टेल्टर बैडमिंटन टेस्ट के अंतर्गत कौन कौन से टेस्ट आइटम्स आते हैं, तो सर्व टेस्ट और क्लियर टेस्ट, ठीक, दो टेस्ट आइटम आते हैं। अब बात करते हैं दूसरा बैडमिंटन के अंतर्गत skilltest क्या है, Lockart mc Pherson badminton test. दोस्तों इसको उन्नीस सौ उनचास में Alien Lockhart and Frances A M C Pherson ने कॉलेज वुमेन्स के लिए बनाया। इसका पर्पज क्या है, यह जनरल प्लेइंग बैडमिंटन एबिलिटी के अंतर्गत बॉलिंग एबिलिटी को मापने के लिए बनाया गया है, ठीक है। इसकी रिलेबिलिटी पॉइंट नाइन जीरो है। इसमें कौन कौन से इक्विपमेंट की जरूरत होती है, रॉकेट, शटल, टेस्ट एरिया दस गुणे दस फीट की एक वॉल यानी दीवार पर होती है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके टेस्ट एरिया की। तो इसमें दस गुणे दस फीट की वॉल यानी दीवार पर टेस्ट एरिया बनाया जाता है और वॉल से यानी दीवार से छह फीट छह इंच की दूरी और चाहिए होता है जहां रीस्टार्टिंग लाइन बनाएंगे, यानी वॉल से तीन फीट की दूरी पर रीस्टार्टिंग लाइन बना देंगे, ऐसी लाइन जिसके आगे जाना अलाउड नहीं होता है। इसके बाद स्टार्टिंग लाइन से तीन दस तीन फीट पाँच इंच का एरिया और लेंगे जहां पर खड़े होकर सब्जेक्ट शटल को वाली करेगा, या इन दोनों लाइन के बीच में कहीं भी खड़े होकर तीस सेकेंड तक लगातार शटल को वाली करना है। यानी कि दीवार से छः फीट छः इंच की जो जगह होता है उसमें से तीन फीट की दूरी पर रीस्टार्टिंग लाइन बनाएंगे, फिर रीस्टार्टिंग लाइन से तीन फीट पाँच इंच का एरिया होगा जहां पर खड़े होकर सब्जेक्ट दोनों लाइनों के बीच में कहीं भी खड़े होकर तीस सेकेंड तक लगातार शटल को वाली कर, करना होता है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, स्कोरिंग कैसे होगा? तो इसका स्कोरिंग 30 सेकेंड में जितने हिट करेगा वो काउंट कर लिया जाता है। और यदि शटल गिर जाती है तो फिर शटल फिर से उठाकर और उसे सर्व करेगा और फिर से उसे 30 सेकेंड तक लगातार वापस हिट करता रहेगा। तो दोस्तों ये था Lockart mc Pherson badminton test. अब बात करते हैं Miller Wall Volley Test की। दोस्तों Miller Wall Volley Test की रिलायबिलिटी 0.94 है। इसको 1951 में फ्रेंच ए मिलर ने पुरुषों और महिलाओं की जनरल बैडमिंटन प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत बॉलिंग एबिलिटी में क्लियर शॉट को मापने के लिए बनाया। क्लियर क्या होता है दोस्तों? क्लियर शॉट यानी डीप और हाई शॉट जब अपोनेंट के कोर्ट में मारते हैं तो उसे क्लियर बोलते हैं। और इसमें इक्विपमेंट की क्या जरूरत होती है? यहाँ पे stop watch, shuttlecock, badminton racket, marking chalk, सीटी आदि यूज होता है। अब बात करते हैं टेस्ट एरिया की। तो दोस्तों यह दीवार पर 10 फीट चौड़ा और 15 फीट ऊंचा एक टेस्ट एरिया आयत बनाया जाता है, जिसमें दीवार से 7 फीट 6 इंच की ऊंचाई पर नेट लाइन बनाया जाता है और वही नेट लाइन के ऊपर सर्व एरिया होता है और दीवार से 10 फीट की दूरी पर प्रारंभिक रेखा बनाया जाता है, जिसमें से एक तरफ प्रोहिबिटेड एरिया होता है और एक तरफ प्रारंभिक रेखा होता है। प्रोहिबिटेड एरिया में टेस्ट के दौरान नहीं जा, जाया जा सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन की, इसका प्रोसीजर क्या होता है। तो दोस्तों 3 ट्रायल इसमें दिए जाते हैं, 30-30 सेकेंड के 3 ट्रायल दिए जाते हैं और प्रत्येक ट्रायल के मध्य 30 सेकेंड का रेस्ट होता है। स्कोरिंग कैसे किया जाता है? तीनों ट्रायल के वैलिड सर्विस को काउंट किया जाता है और तीनों ट्रायल में जिसमें सबसे ज्यादा वैलिड सर्विस यानी वाली की संख्या होगी वही खिलाड़ी का हाईएस्ट स्कोर होगा।
वैलिड सर्विस क्या होता है दोस्तों? वही सर्विस जो प्रोहिबिटेड एरिया के इधर और नेट लाइन के ऊपर मारी जाए, ठीक है, प्रोहिबिटेड एरिया के इधर से और नेट लाइन के ऊपर मारी जाएगी, वही वैलिड सर्विस होगी और उन्हें ही काउंट किया जाएगा। तो दोस्तों ये था बैडमिंटन टेस्ट के अंतर्गत French Stelter badminton test, Lockart mc Pherson badminton test, Miller wall volley test. तो दोस्तों इसमें से जो क्वेश्चन बन सकता है इसी के अंदर बनेगा, ऐसे बाहर नहीं बनेगा। आपको इन तीनों का नाम याद करना है और उसके अंतर्गत कौन कौन से टेस्ट आते हैं। तो टेस्ट तो दोनों में कोई टेस्ट नहीं आता है। ये वॉलिंग क्लियर शॉट को मापने के लिए मिलर वॉल वॉली टेस्ट होता है बॉलिंग एबिलिटी में, और Lockart mc Pherson bowling ability को मापता है, और जो फ्रेंच स्टेल्टर है उसके अंतर्गत सर्व टेस्ट और क्लियर टेस्ट आता है। और कौन महिला पुरुष के लिए बनाया गया है, जैसा कि French Stelter badminton test, Lockart mc Pherson badminton test दोनों कॉलेज की महिलाओं के लिए बनाया गया है, जबकि मिलर वॉल वाले टेस्ट पुरुष और महिलाओं दोनों के लिए बनाया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सब ध्यान रखना है आपको। तो दोस्तों I hope कि यह आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो होगा हॉकी टेस्ट के अंतर्गत हरबंस सिंह हॉकी टेस्ट में जो भी स्किल्स आते हैं उसके बारे में। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए। और दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।